okra या भिंडी का जो प्लांट है वो काफ़ी लोगों का फेवरेट होता है और ये एक्सट्रीम हीट कंडीशंस को टॉलरेट कर सकता है। किचन गार्डन में भी ये 40 डिग्री सेल्सियस के ऊपर भी आराम से ग्रो कर सकता है और fruiting भी कर सकता है ये। और इसकी इसी हीट टॉलरेंट नेचर के कारण ये किचन गार्डनर्स का फेवरेट है। इस प्लांट को फुल सनलाइट वाले एरिया में जहाँ पर छः से आठ घंटे की सनलाइट आती हो, वहीं पर लगाना चाहिए। इसका जो ग्रोइंग सीज़न है, वो स्प्रिंग शुरू होने के कुछ दिन बाद जब एवरेज टेम्परेचर जो है वो 25 डिग्री सेंटीग्रेड्स तक आने लगता है और धीरे धीरे हवा में गर्मी बढ़ने लगती है, तब से चालू हो जाता है। यानी अगर नॉर्थ इंडिया में बात करें तो एंड ऑफ़ फेबररी से लेकर फ़र्स्ट वीक ऑफ़ march में इसको हम इसकी जो सोइंग है उसको स्टार्ट कर सकते हैं और उसके बाद इसको एंड ऑफ़ जून तक हम कभी भी कर सकते हैं। लेकिन अगर हम march के दौरान और फिर जून के पीरियड में अगर हम इसकी सोइंग करते हैं तो वो काफ़ी अच्छा टाइम है इसको ग्रो करने के लिए। और इसको जो germination के लिए जो इसका एक अच्छा टेम्परेचर, एवरेज टेम्परेचर जो रेंज है वो 25 से 35 डिग्री सेंटीग्रेड्स के बीच में ये आराम से ग्रो कर जाता है। अगर हम इसको जून के बाद जो जुलाई का पीरियड है उसमें लगाते हैं तो ये जर्मिनेट करेगा, ग्रो भी करेगा, लेकिन जब तक ये mature होगा, बड़ा होगा, उसके बाद जो टेम्परेचर है वो काफ़ी नीचे को आने लगता है। तो उसके बाद इसको ज़्यादा दिन नहीं मिलेंगे ग्रो करके fruiting करने के लिए। तो उसमें ये fruiting जो है इसमें हमें काफ़ी कम टाइम इसको मिलेगा और उसमें अमाउंट ऑफ़ फ्रूट जो है वो भी काफ़ी कम हो जाएगा। इसकी Propagation को हम डायरेक्टली Seeding करके भी कर सकते हैं या फिर हम इसके saplings को उगाकर उनको transplant भी कर सकते हैं। तो Transplanting मेथड के लिए हम, हमें इनकी saplings को cups में या फिर सीडिंग ट्रेज में इसको जर्मिनेट कराकर इसको हमें transplant करना चाहिए, क्योंकि ये जो okra या भिंडी का प्लांट है इसकी जो जड़ें हैं वो काफ़ी जल्दी फैल जाती हैं। तो बेहतर यही होगा कि हम इसकी जो saplings हैं थोड़े बड़े साइज़ के कंटेनर्स में या प्लास्टिक के जो cups या ग्लासेस आते हैं उसमें करें, बजाय कि छोटी जो सीडलिंग ट्रेज होती हैं, तो उसमें उसे ज़्यादा सॉइल मिल जाएगा ग्रो करने के लिए। और इसको हम सीड्स को इसकी जर्मिनेट कराने से पहले हमें इसको इसको ओवरनाइट अगर हम सोक कर लेते हैं तो इसकी जो हार्ड कोटिंग होती है उसको ये ब्रेक करने में इसको आसानी हो जाती है और मदद मिल जाती है। सीड्स को जर्मिनेट कराने के लिए जो हमें Seeding mix की जो ज़रूरत है उसके लिए हम कोकोपीट और जो किचन कॉम्पोस्ट होती है उन दोनों को इक्वल क्वांटिटी में मिलाकर हम उसमें जर्मिनेट करा सकते हैं। और इसके साथ ही अगर हमारे पास सैंड अवेलेबल है तो उसमें 10 या 20 परसेंट हम सैंड डालकर इसकी ड्रेनेज को भी इम्प्रूव कर सकते हैं और इस मिक्सचर में भी हम इसकी सीडलिंग को जर्मिनेट करा सकते हैं। सीड्स को जर्मिनेट होने के लिए करीब पाँच से चौदह दिन के बीच का समय लग जाता है और इस दौरान हमें इसका जो मॉइस्चर लेवल है उसको मेंटेन करके रखना चाहिए। Saplings जो हैं वो तीन से चार वीक्स के बाद transplant करने के लिए रेडी हो जाती हैं।
और सीड से Saplings को किस तरह से उगाएं और उसके बारे में जो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है उसके लिए हमने एक सेपरेट video बनाया है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। तो अगर आपको उसमें डिटेल इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप उसको भी रेफ़र कर सकते हैं। हम इसको जर्मिनेट कराने के लिए इसकी Direct Seeding भी कर सकते हैं, यानी हमें जहाँ पर प्लांट लगाना है, जिस भी ग्रो बैग में या जिस भी जगह पर, वहाँ पर हम सीधा सीड जाकर उसी जगह पे जर्मिनेट करा सकते हैं। तो ये वाले जो प्लांट्स हैं जो यहाँ पर ग्रो कर रहे हैं, ये Direct Seeding से उगाए गए थे और इनको कोई transplant नहीं किया गया था। अगर आपके पास जगह ऑलरेडी खाली है तो आप डायरेक्टली इसकी सीड्स को वहाँ पर जर्मिनेट करा सकते हैं। और अगर जगह इतनी खाली नहीं है और वहाँ पर ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ें ग्रो कर रही हैं तो एडवांस में ही Saplings को तैयार कर सकते हैं, लगभग एक महीना पहले ही। और जैसे ही फिर वो जगह कंटेनर्स उसके खाली होंगे और वहाँ पर Saplings हम आराम से transplant कर सकते हैं। तो देखा यह गया है कि जो Direct Seeding से अगर भिंडी का प्लांट उगाया जाता है तो वो ज़्यादा अच्छे से ग्रो करता है और हेल्दी रहता है एज़ कंपेयर टू जब इसको transplant अगर हम करते हैं, क्योंकि Transplanting के दौरान इसमें एक इसको Transplanting का शॉक लग जाता है, रूट ब्रेकेज का थोड़ा सा ख़तरा होता है। तो उसके कारण जो ये प्लांट है ये काफ़ी सेंसिटिव होता है और इसमें ग्रोथ के दौरान जो डिज़ीज़ है उसके और इसकी अच्छी हेल्थ ना होने के इश्यूज़ आ सकते हैं। इस प्लांट को ग्रो करने के लिए हमें जो soil mix बनाना है उसको हम एक पार्ट सॉइल, दो पार्ट किचन कॉम्पोस्ट और दो पार्ट कोकोपीट को मिक्स करके बना सकते हैं और इसको आराम से उसमें ग्रो करा सकते हैं। सॉइल को किस तरह बनाना है इसके लिए भी हमने एक डिटेल में video बना रखी है, जिसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, तो आप उसको भी रेफ़र कर लें इस video के साथ। इस प्लांट को ग्रो करने के लिए हमें कम से कम 12 इंच के ग्रो बैग या कंटेनर की रिक्वायरमेंट है और इसको हम 15 इंच के ग्रो बैग में भी लगा सकते हैं। तो हम इस तरह से 12 इंच के pots में या ग्रो बैग्स में केवल एक ही प्लांट को लगाएं तो वो काफ़ी बढ़िया से ग्रो करेगा और उसकी जो फाइनल हाइट होगी वो काफ़ी लंबाई तक जाएगी। लेकिन अगर हम इसमें दो या तीन प्लांट्स लगा देते हैं तो वो ग्रो भी करेंगे, fruiting भी करेंगे, लेकिन उनकी जो फाइनल हाइट होगी वो उतनी ज़्यादा लंबी नहीं जाएगी। पर क्योंकि गार्डनिंग में हम बहुत सारी चीज़ों को एक्सप्लोर कर सकते हैं, नए तरीके खोज सकते हैं, तो इसे स्ट्रेट लाइन में फॉलो करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है हमें कि जैसा हमने सुना उसको as it is face value पर ले लिया, ऐसा ज़रूरी नहीं है। अगर हमें ऐसी क्यूरियोसिटी हो रही है कि हमें इसमें ज़्यादा प्लांट्स उगा कर देखना है और एक से ज़्यादा प्लांट्स उगाने हैं तो हम ऐसा कर सकते हैं और अपना जो एक्सपेरिमेंटल नेचर है, अपनी जो क्रिएटिविटी है उसको हम बाहर ला सकते हैं और नेचर को हम यहाँ पर ऑब्ज़र्व कर सकते हैं गार्डनिंग में। इसकी Transplanting करते समय ये ज़रूरी है कि हम इंश्योर करें कि इसकी जो रूट disturbance है वो मिनिमम हो या ना के बराबर हो। इसके लिए यह ज़रूरी है कि इसकी जो Saplings हैं वो अच्छे से बन चुके हैं और Transplanting के लिए वो पूरी तरह से रेडी हो चुके हैं। तो Transplanting के समय क्या क्या सावधानियाँ बरतनी चाहिए और इसकी जो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है उसके लिए भी एक वीडियो हमने बनाई हुई है और उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, जो आप इस वीडियो के साथ रेफ़र कर सकते हैं। आप ये जो okra के प्लांट्स देख रहे हैं मेरे पीछे, इनको ट्रांसप्लांट करके ही अपनी जगह पर लगाया गया था। वाटरिंग के मामले में okra का प्लांट थोड़ा सा ईजी गोइंग है। ये जो प्लांट है okra का, इसमें ओकेजनल ओवर वाटरिंग या फिर ओकेजनल अंडर वाटरिंग की टॉलरेंस होती है। तो अगर हम इसमें कभी कभी ज़्यादा पानी दे देते हैं या फिर कभी कभी पानी देना भूल जाते हैं तो ये दोनों ही सिचुएशन को थोड़ा हैंडल कर सकता है और हमारे लिए थोड़ा इजी गोइंग हो जाता है। बाकी अगर ये प्लांट छोटा होता है, सैपलिंग स्टेज पर होता है, ग्रोथ कर रहा होता है, तो उस समय इसकी वाटर रिक्वायरमेंट काफ़ी कम होगी, बजाय के जब ये बहुत मैच्योरिटी की स्टेज पर हो, यानी जितना ये अभी है, तो इस वक्त इसकी वाटर की जो रिक्वायरमेंट है वो काफ़ी बढ़ जाएगी। तो इस हिसाब से इसमें जो पानी की जो रिक्वायरमेंट है उसको आप धीरे धीरे बढ़ाते जाएं। तो इस तरह का एक मैच्योर्ड जो प्लांट है जो इस ग्रो बैग में लगा हुआ है बारह इंच के, इसको लगभग डेली दो से ढाई लीटर पानी की रिक्वायरमेंट हो जाती है। और उसके बाद इसको हम दोबारा पानी तभी दें जब पहले दिया हुआ पानी ड्राई आउट हो जाए। तो उसके लिए हम इसकी टॉप लेयर को छू कर देखें और अगर हम इसमें ड्राइनेस फील हो रही है तो उसके बाद इसकी वाटरिंग को रिपीट कर दें। लेकिन अगर उसमें मॉइस्चर बना हुआ लग रहा है तो वाटरिंग को होल्ड करके रखें, अभी उसको पानी की ज़रूरत नहीं है। इस प्लांट की फर्टिलाइज़र की जो रिक्वायरमेंट है वो हम अपने किचन कॉम्पोस्ट से पूरी कर सकते हैं। तो अगर हमने इस ग्रो बैग में फ्रेशली एक पॉटिंग मिक्स बनाकर इस प्लांट को लगाया है इसी सीज़न में, तो फिर इसमें हमें अगर टॉपअप इसको नहीं करना, ऊपर से इसमें कॉम्पोस्ट नहीं डालनी, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, उसके बिना भी ये आराम से ग्रो कर सकता है। और इसमें जो हमने इस पॉटिंग मिक्स को बनाया है ये दो से तीन सीज़न तक इसमें प्लांट्स हम ग्रो कर सकते हैं बिना किसी टॉपअप के भी। लेकिन अगर ये पॉटिंग मिक्स पुराना है, लास्ट ईयर का है, तो फिर हम इसमें चार से पाँच हैंडफुल भरकर इसमें किचन की कॉम्पोस्ट को डाल सकते हैं और इसकी हम एप्लीकेशन को एक एक महीने के दौरान पे रिपीट कर सकते हैं। और कॉम्पोस्ट को हम इसकी ग्रोथ की स्टेज पर यानी मैच्योरिटी की स्टेज पर हम जिस वक्त ये अब है, जैसा अभी ग्रो कर रहा है, उस वक्त हम इसमें डालना चालू कर सकते हैं और हर एक महीने पे रिपीट कर सकते हैं। लिक्विड फर्टिलाइज़र की बात करें तो जो हम घर में फ्रूट पील से बायो एंजाइम्स बनाते हैं, हम उसका एप्लीकेशन इसमें लगा सकते हैं। बायो एंजाइम्स का एक डिटेल्ड वीडियो हमने डाला हुआ है जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो उसको कैसे बनाना है और यूज़ करना है वो भी आप देख सकते हैं। तो बायो एंजाइम्स हम अपने किसी भी प्लांट्स में किसी भी ग्रोथ स्टेज पर दे सकते हैं, चाहे इसको हमने फ्रेशली बनाया हो पॉटिंग सॉइल को या फिर ये पुराना पॉटिंग सॉइल हो, तो हम कभी भी इसको यूज़ कर सकते हैं। बायो एंजाइम्स को हम इसमें डायरेक्ट वाटरिंग के साथ यूज़ कर सकते हैं या फिर इसको इसकी लीव्स पर स्प्रे करने के लिए भी हम यूज़ कर सकते हैं। इस प्लांट में पेस्ट्स की बात करें तो ये थोड़ा पेस्ट सेंसिटिव होता है और इसमें कुछ पेस्ट्स के इशू आ जाते हैं। इसमें मीली बग्स और बीटल्स के कुछ इश्यूज़ हो जाते हैं, जिनको प्रिवेंट करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए हम नीम ऑयल के स्प्रे इसमें यूज़ कर सकते हैं।
इसको बनाने के लिए हम दो रीठा को एक लीटर पानी में रात भर भिगो दें और इस रीठा या सोपनट के जो वाटर है, इसमें हम एक ढक्कन नीम ऑयल को मिलाकर इस प्लांट पे अच्छी तरह स्प्रे कर दें। और इस स्प्रे को हम हर पंद्रह दिन के इंटरवल पर इसमें यूज़ कर सकते हैं as a precautionary method. Mealybugs को अपने प्लांट से हटाने के लिए हम सिर्फ वाटर के स्प्रे से भी हटा सकते हैं और पानी के तेज़ बहाव से इनको हम हटा सकते हैं, लेकिन इसको हमें बार बार फ्रिक्वेंटली यूज़ करना पड़ेगा कुछ दिनों तक, जब तक कि ये पूरी तरह से इसमें से हट नहीं जाते। इसके बाद इसमें गर्मियों और बारिश में कुछ फंगल इश्यूज़ भी डेवलप हो सकते हैं। इसके लिए हम इसमें जो सिनेमन या दालचीनी का पाउडर है वो हम अलग-अलग स्टेज पर इसमें यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ हम इसमें थोड़ी सी टर्मरिक पाउडर भी चाहें तो मिलाकर यूज़ कर सकते हैं। हम इसको सैपलिंग स्टेज पर यूज़ कर सकते हैं, Transplanting के दौरान भी यूज़ कर सकते हैं और बारिशों में जब बारिश पड़ जाती है उसके बाद हम इसके ऊपर सिनेमन पाउडर स्प्रिंकल कर कर हल्की हल्की साथ में गुड़ाई कर दें तो उससे भी काफ़ी प्रिवेंशन इसमें हो जाती है। हम चाहें तो इस दालचीनी के पाउडर को इसको soil mix में भी मिला सकते हैं, दो चम्मच अगर चाहें तो। इस प्लांट में fruiting काफ़ी दिन पहले से ही होने लग गई थी और इसमें से ऑलरेडी हम कुछ पॉट्स हार्वेस्ट कर चुके हैं। तो इसके जो पॉट्स जब थोड़े सॉफ्ट हों, नरम हो, उसको तभी हार्वेस्ट कर लें और इसको ज़्यादा हार्ड ना होने दें। चलिए इसकी हार्वेस्टिंग को हम एक बार एंजॉय करते हैं। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और पसंद आई होगी। इसी तरह से हम नई वीडियो में जल्द ही मिलेंगे। धन्यवाद।